वस्समाइ ज़ातिल बुरूज।
तो चलिए स्कॉर्पियोज आप लोगों के लिए देखें कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है नाइन ऑफ कप्स, और ये कार्ड कहीं विश कम ट्रू की बात करता है, कहीं you know happiness, joy, satisfaction, eating, drinking, merry making की भी बात करता है। क्योंकि आप लोगों के लिए ये कार्ड इस वीक रिवर्स है, तो यही सब चीज़ें किसी ना किसी लेवल पे रहती हुई तो दिख रही हैं, लेकिन इन्हीं से ही रिलेटेड छोटे-मोटे इश्यूज, छोटे-मोटे मसले रह सकते हैं। जैसे कि you know कोई आपकी विश है, कोई आपकी डिज़ायर है, आपको लग रहा था कि इस वीक पूरी हो जाएगी, इस वीक पूरी नहीं हो रही है, तो देखिए थोड़े बहुत डिले तो हो ही जाते हैं। इस चीज़ को लेकर आप परेशान ना हो। और देखिए अदरवाइज भी ये कार्ड कहीं हैप्पीनेस, जॉय की बात करता है, तो वो तो प्रोफेशनल फ्रंट में रह रही है, साथ ही साथ मिसिंग फीलिंग भी रह सकती है। कुछ के लिए हो सकता है कि अपनी विश, अपनी डिज़ायर को मैनिफेस्ट करने के लिए आप you know जो भी एक्शन इनिशिएटिव्स ले, ले सकते हैं वो ले रहे हैं। और जब हम अपनी विश, अपनी डिज़ायर को मैनिफेस्ट करने के लिए वर्क कर रहे होते हैं, वो भी हमें बहुत एक हैप्पीनेस, जॉय देती है। कुछ के लिए सिंपली हो सकता है कि जो भी काम आप कर रहे हैं उसको आप बहुत इंजॉय कर रहे हैं। कुछ के लिए हो सकता है जो भी लोग आपके साथ काम करते हैं, आपके लिए काम करते हैं, उनके साथ आपका बॉन्ड अच्छा हो रहा है, ईटिंग, ड्रिंकिंग, मेरी मेकिंग हो रही है। कितनी बारी होता है ना कि हमारी प्रोफेशनल मीटिंग्स किसी रेस्टोरेंट में होती हैं, कॉफ़ी हाउस में होती हैं, तो कहीं you know हम काम भी कर रहे होते हैं, साथ ही साथ एंजॉय भी कर रहे होते हैं। तो इसी तरीके की एनर्जीज आपके प्रोफेशनल फ्रंट में इस वीक रहते हुए दिख रही हैं। इस वीक जो भी हैप्पीनेस, जॉय है, साथ ही साथ फिर से कहूँगी मिसिंग फीलिंग भी है, वो कहीं मनी, पैसे की वजह से नहीं रहती हुई दिख रही है, क्योंकि आप अपने काम को एंजॉय कर रहे हैं उसकी वजह से रह सकती है। आपकी कोई विश, कोई डिज़ायर पूरी हो सकती है, या फिर कैसे पूरी हुए उस पर वर्क कर रहे हैं उसकी वजह से रहती हुई दिख रही है। मैं ये नहीं कह रही हूँ कि मनी, पैसे से रिलेटेड गेन फ़ायदा नहीं होगा, हो भी सकता है, नहीं भी हो सकता है, लेकिन आपकी हैप्पीनेस, आपकी जॉय का रीज़न कहीं मनी, पैसा नहीं रहता हुआ दिख रहा है। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए द एम्प्रेस रिवर्स का कार्ड है। अब देखिए एम्प्रेस का कार्ड कहीं कंफर्ट की बात करता है, लग्जरी की बात करता है, किसी इंसान की तरफ से जो कि बहुत मदरली you know उनका नेचर है, मदरली उनकी एनर्जीज हैं, उनकी तरफ से एक केयर, अफेक्शन भी मिलने की बात करता है। क्योंकि आप लोगों के लिए द एम्प्रेस का कार्ड भी रिवर्स है, या तो आपको बहुत ज़्यादा ही लव, केयर, कंफर्ट उनकी तरफ से मिल रहा है, या फिर जितना आप एक्सपेक्ट कर रहे थे, चाह रहे थे, उतना लव केयर आपको उनकी तरफ से नहीं मिल रहा है। ऑल इन ऑल देखिए कंफर्ट, लग्जरी लव, केयर, ये एनर्जीज रहती हुई दिख रही हैं, लेकिन इसी से ही रिलेटेड छोटे मोटे इश्यूज भी रह सकते हैं। अब ये जनरल रीडिंग है, सबकी डिफरेंट सिचुएशन सर्कमस्टांसेस होंगी, तो आप ही बेहतर समझ पाएंगे स्कॉर्पियोज कि कंफर्ट, लग्जरी, लव, केयर है तो, लेकिन किस तरीके के इश्यूज, मसले इन्हीं चीज़ों से रिलेटेड रह रहे हैं। और दूसरी बात ये कार्ड कहता है कि पीछे किसी भी चीज़ को लेकर अगर आप बहुत एफर्ट कर रहे थे, बहुत मेहनत कर रहे थे, इस वीक आप किसी भी लेवल पे उसका आउटकम, उसके पॉजिटिव रिजल्ट को एक्सपेक्ट कर रहे थे, तो वो एक पॉजिटिव आउटकम, वो एक पॉजिटिव रिजल्ट थोड़ा सा डिले हो सकता है। तो ऑल इन ऑल देखिए ये पूरा ही वीक काफ़ी अच्छा रहता हुआ दिख रहा है, लेकिन साथ ही साथ इन्हीं सब चीज़ों से, यानी कि अच्छी चीज़ों से रिलेटेड बहुत ही हल्के फुल्के इश्यूज, मसले भी रह सकते हैं। और देखिए जब तक अच्छी चीज़ें हो रही हैं तब तक सब कुछ बेहतर है। एंड इन जनरल या फिर गाइडेंस से आप लोगों के लिए रिफ्यूजिंग टू सी का कार्ड है। तो देखिए बहुत सारी चीज़ें आप देख के अनदेखा कर रहे हैं, सुन के अनसुना कर रहे हैं। इससे क्या होता है कि उस टाइम तो हम बहुत सारी चीज़ों को अवॉइड कर लेते हैं, लेकिन बैक एंड पे यही इशू, मसले फिर एक्युमुलेट होना शुरू कर देते हैं और एक टाइम ये इतने बड़े हो जाते हैं कि हम चाह कर भी इनको नहीं इग्नोर कर पाते हैं, चाह कर भी नहीं इनको अवॉइड कर पाते हैं और फिर हम बहुत परेशान होते हैं क्योंकि ये इतने बड़े हो चुके होते हैं कि हमें समझ में ही नहीं आता कि कैसे हम इनको डील करें। एक इंग्लिश में कहावत है, stitch in time saves nine. तो ये इशू मसले जब बहुत छोटे होते हैं ना, उसी टाइम हम इनको डील कर लेते हैं। यकीन मानिए उस टाइम थोड़ा सा हमें यू नो परेशानी होती है, लेकिन लॉन्ग रन के लिए हम अपनी लाइफ को आसान कर लेते हैं और उन इश्यूज, मसलों को हम वहीं पर ही ख़त्म कर देते हैं, बड़ा होने से रोक लेते हैं। तो इस चीज़ का भी ख्याल इस वीक ज़रूर रखें। एंड एस्ट्रोलॉजी से आप लोगों के लिए चिरॉन का कार्ड है, इसके हिसाब से ऑल शेड्स ऑफ ग्रीन इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा वेडनेसडे। तो ये था स्कॉर्पियोज आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि आप कितना रेजोनेट कर पाए और इस
humayun mehboob कहते हैं कि برج عقرب का जायचा काफ़ी अहमियत का हामिल है। इस दौरान आपको जिम्मेदारियों को पूरी तवज्जो देनी होगी। आपकी माली हालत में बेहतरी आने का इम्कान है, लेकिन अपने खर्चे पर काबू रखना ज़रूरी होगा। कारोबारी मामलात में नई सरमायाकारी का मौका मिलेगा। प्यार मोहब्बत के मामले में खुशगवार लम्हात मिलेंगे। कुछ ऐसे लम्हात भी आएंगे जहां आपको अपनी सलाहियतों पर भरोसा रखना होगा और मुश्किल का सामना करना होगा, मगर उन सब के बाद नई राहें निकलेंगी जो आपके लिए मुफीद साबित होंगी।
सबसे मेजर रिलीफ जो कि हमारे स्कॉर्पियंस को मिल सकता है वो है उनका मैरिज हाउस। जो ऑलरेडी मैरिड हैं उनको भी अल्लाह पाक सुकून से नवाजेंगे, और जो शादी के ख्वाहिशमंद हैं उनके लिए भी सितारा जो है वो पॉजिटिव ख़बर यहाँ पे देता हुआ नज़र आता है। उनके लिए भी सितारे की जो पोजीशन है वो पॉजिटिव है, तो अल्लाह पाक उनके लिए आसानियाँ फरमाएँ। सिक्स सेवन्थ एट्थ थोड़ी सी ऐसे लगता है कि कोई ख़र्चे का लोड आपको परेशान ना करे या ओवर स्पेंडिंग आपको परेशान ना कर दे, तो बड़ा मोहतात हो के जहाँ पे माली मसला आए वहाँ पे आपने मोहतात हो जाना है। जी, तो हमारे वो स्कॉर्पियंस जो ऑलरेडी मैरिड हैं या शादी के ख्वाहिशमंद हैं, इससे मुबारक, इससे आइडियल टाइम नहीं मिल सकता, क्योंकि माशाल्लाह माशाल्लाह मैरिज हाउस बहुत स्ट्रॉन्ग हो गया है। आपको ख़ुद भी एक कॉन्फिडेंस आपके अंदर आएगा रिश्तों को डील करने का, वो आपके बिजनेस रिलेशंस हैं या वो आपके जो है अज़दवाजी ज़िंदगी है या वो आपके सोशल रिलेशंस हैं, घर के फ्रंट पे एक ख़ुद एतमादी में इजाफ़ा होगा। और जो ऑलरेडी मैरिड हैं उनको भी अब लगेगा कि आपको ये वक्त कॉम्पनसेशन देगा, क्योंकि 2022 से लेके टिल नाउ जो है स्कॉर्पियंस ने अगर सफ़र किया है तो वो उनका रिलेशनशिप एरिया था। तो मेरा रब आपको बहुत नवाजे, क्योंकि आप लोगों ने सचमुच बहुत टाइम काटा है। उसके बाद हम आगे चलते हैं जी। फोर्थ सितंबर को जो स्कॉर्पियन सितारा सीधा हुआ है वो अब आपके कारोबारी हाउस को ठीक कर रहा है। जो कारोबारी मामलात में अगर कोई चीज़ डिले टैक्टिस दे रही थी या उसमें कोई अड़चने आ रही थी, तो अब जो वक्त है वो उसमें आपके लिए बेहतर है। अब आपको वो वक्त जो है वहाँ पे एक आपके मामलात को, कारोबारी मामलात को रिज़ॉल्व कर रहा है। वो स्कॉर्पियंस जो पॉलिटिशियंस हैं या लाइमलाइट में हैं या बिजनेस में हैं, उनके लिए तो फोर्थ सितंबर से अच्छी खबर यहाँ पे शुरू है। उसके बाद हम आगे चलते हैं, क्योंकि ट्वेंटी फोर्थ अगस्त के बाद से मैंने आपसे कहा था कि दोस्तियों वाला हाउस हो, आपके बच्चों वाला हाउस हो, दुनियावी ख्वाहिशात वाला हाउस हो, एक सितारा अच्छा आया दूसरे ने ज़रा सी हलचल सी मचा दी थी वहाँ पे, तो लेकिन इसके बावजूद आप सेफ़ हैं। शुक्र है अल्लाह का कि इसके कोई ख़तरनाक नताइज नहीं थे, लेकिन थोड़ा सा सिर्फ ये है कि बच्चों के मामलात हों, दोस्तियाँ हों, लव लाइफ हो, तो थोड़ा सा जो है इस वक्त स्कॉर्पियन से मैं बार बार ट्वेंटी फोर्थ अगस्त के बाद से कह रही थी कि ज़रा इनको वाइजली डील करना है। वैसे तो मुझे आपको समझाने की ज़रूरत नहीं होती स्कॉर्पियंस, मैं आप लोगों से हमेशा सीखती हूँ। जो टॉलरेंस लेवल आप लोगों का है, बहुत टॉलरेंस है आप लोगों के अंदर। तो जो है इस वक्त अल्लाह का शुक्र है कि इंशाअल्लाह इस वक्त थोड़ा सा अगर आप वाइजली चलेंगे तो सिक्सटीन्थ ऑफ सितंबर के बाद से जो है आपको वहाँ पे ज़रूरत नहीं रह जाएगी कि आपके मामलात जो हैं वहाँ पे ख़राब हों। आपके मामलात में रब ताला आसानी करेंगे। वो रोमांस वाला एरिया है, मैं रिपीट कर रही हूँ। बच्चों से रिलेटेड अगर मामला डिस्टर्ब हो रहे थे या कोई दुनियावी ख्वाहिशात के रास्ते में अगर कोई हिचेस आ रही थी या जो है आपकी कोई जो है दोस्तियों से रिलेटेड कोई मामलात, किसी से अगर कोई मिसकम्युनिकेशन हो गया था, गलत फहमी अगर हो गई थी, तो ताल्लुकात बिगड़ेंगे नहीं, आराम से आप हैंडल कर लेंगे। और स्कॉर्पियंस में ये फ़न उनकी रवादारी, उनकी टॉलरेंस की वजह से वैसे ही ज़्यादा पाया जाता है। उसके बाद जो अब एक एहतियात जो है, ये कमबख्त मुझे देते हुए सबसे मुश्किल आती है। स्कॉर्पियंस फिज़िकल हेल्थ है, मेंटल हेल्थ है, जॉब एरिया है, छुपे हुए हासिदीन हैं, आपको बहुत विजिलेंट हो जाना है। और जब से ट्वेंटी सेवेंथ अगस्त से आगे जो हमने सफ़र शुरू किया है, तो आपने बहुत अल्लाह से अमान मांगनी है, हर छुपे हुए दुश्मन से, हसद करने वालों से। इसी तरह ट्रैफिक के मामलात में मोहतात रहना है आप लोगों ने। सीढ़ियाँ उतरते चढ़ते हुए या इस तरह एहतियात करनी है कि आपकी हड्डियों को कोई प्रॉब्लम ना आए, कोई चीज़ का डैमेज आपको परेशान ना करे। ये सारी एहतियातें आपने करनी है, क्योंकि अगर मेंटली हेल्थ ठीक नहीं होगी, फिज़िकली हेल्थ ठीक नहीं होगी, तो हमारे वो स्कॉर्पियंस जो मुलाजमत में हैं उनके लिए परफॉर्म करना मुश्किल हो जाएगा। इस हफ्ते दुआओं की साथ है, ख़ास तौर पे आपने इन हाउसेस से रिलेटेड अपने लिए ख़ास दुआ मांगनी है। और दूसरा, मैं आपको हमेशा ही कह के जाती हूँ, एक रूटीन बना लीजिए आप अपने साथ कि आपने अव्वल व आखिर दरूद शरीफ पढ़ना है, फिर आपने दस मरतबा कहना है आउज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, और तीन सौ तेरह बारी आपने पढ़ना है three one three times, three one three, कई लोगों को उर्दू की नहीं आती है गिनती, थ्री वन थ्री टाइम्स आपने कहना है ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलिय्यिल अज़ीम। तीसरे कलमे की दूसरी लाइन है, इसके सदक़े, इस एक लाइन के सदक़े आप जितनी यहाँ पे ये चीज़ें इस वक्त ये सितारे जिन मामलात को डिस्टर्ब कर सकते हैं, ये सब का अहाता इस एक आयत में हो जाएगा। दिमाग की सेहत, दिल की ताकत, जिस्म की तवानाई, छुपे हुए दुश्मनों से अल्लाह की अमान, दज्जाली पावर्स जैसे शैतानी ईवल इब्लीसी पावर्स, सबसे आपको अल्लाह की अमान मिल जाएगी। तो अगर रब से दुआ और तिजारत सदक़े के ज़रिए करते रहेंगे तो ये हवाएं आपका कुछ नहीं बिगाड़ सकेंगी।
तो ये था जी हमारे स्कॉर्पियंस के इस हफ्ते के सितारों का हाल। होपफुली मैंने तो पूरी ईमानदारी के साथ क्लियर किया है, लेकिन अगर फिर भी कोई शिकवा आपको हमसे रह जाए तो आपका फीडबैक मेरे लिए इतना इम्पॉर्टेंट है जितना मेरे लिए ऑक्सीजन, क्योंकि आप लोग मेरे साथ एक कनेक्शन आपका जो बना हुआ है, अगर आपका दिल आज़ारी मेरी वजह से आपकी हो तो वो सच्ची बात है, इससे बड़ा शर्मिंदगी का मकाम नहीं हो।